हेलो फ्रेंड, मेरी चैनल सीमा बुंदेली किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ मिसल पाव। इसके लिए एक कप मोठ ले ली, इसको मटकी बोलते हैं, या मैंने आठ दस घंटे के लिए भिगो के रख दी थी फुला के। फिर ये फूल गई तो दस बारह घंटे के लिए इसको अंकुरित स्प्राउट होने के लिए रख दिया था। दस बारह घंटे में स्प्राउट हो गई है, कपड़े में बांध के रख दिया था। या हो गई है तो अब मैं इसको अच्छे से धो के और कुकर में डाल के और एक कप दाल थी तो तीन कप पानी डाल दिया है, नमक और हल्दी डाल दी, थोड़ा सा तेल डाल दिया और और गैस पर उबलने के लिए इसको रख देंगे। यह मेरी उबल गई है, इसमें मैंने एक सीटी ली है और थोड़ी देर और रखा है। और देखिए ऐसी ही चाहिए उबाल के, ज़्यादा गलाना नहीं है इसको, इतनी ही उबली चाहिए खड़ी खड़ी थोड़ा, और मैश हो जाए पर ज़्यादा गले नहीं। और इसके लिए अब मैंने ये दाल ले ली मोठ की, महाराष्ट्र में इसको मटकी बोलते हैं। और ये टमाटर ले लिए एक कटोरी, एक कटोरी प्याज ले ली, और ये चार प्याज थी और चार पांच ही टमाटर थे। और ये इमली का जूस ले लिया है दो चम्मच, और desiccated कोकोनट नारियल ले लिया दो चम्मच, और कश्मीरी मिर्च ले ली है एक चम्मच, और ये मिसल पाव मसाला एक दो चम्मच। और इसको प्याज को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है और इसको बारीक ही काटना है। और अब एक कढ़ाई लेना है, कढ़ाई में तेल डालना है दो चम्मच, और तेल गरम हो जाए तो इसमें राई डाल देना है। राई थोड़ा भुन जाए, चटक जाए तो जीरा डाल देंगे थोड़ा सा। जीरा भी भुन जाए तो इसके बाद जो प्याज काटी थी वो डाल देंगे और प्याज डाल के हम इसको भूनेंगे। और देखिए प्याज थोड़ा सा भुन जाए दो एक दो मिनट तो इसमें हींग डाल देंगे एक दो पिंच, और हींग डाल के भी थोड़ा देर इसको हम भूनेंगे। और देखिए इसके बाद हम इसमें ये करी पत्ता आठ दस ले लिए थे वो डाल देंगे, उसको भी थोड़ा देर भूनेंगे। और भून के फिर इसमें हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालेंगे एक चम्मच, और उसको डाल के भी अच्छे से भूनेंगे थोड़ा देर। और देखिए भुन रहा है, और इसको ज़्यादा तेज़ में नहीं भूनना है, ना ज़्यादा स्लो में भूनना है। और प्याज इसकी थोड़ा।
ब्राउन करना है, ज़्यादा जलाना नहीं है। अब इसमें मैंने ये कोकोनट डाल दिया है desiccated, और आपके पास अगर नहीं है तो आप फ्रेश नारियल भी ले सकते हैं, उसको भी कस के और डाल सकते हैं। और देखिए नारियल डाल के भी इसको थोड़ा दो तीन मिनट अच्छे से भूनना है और ये भुन जाएगा तो फिर हम इसमें ये डाल देंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर एक चम्मच डाल देंगे इसमें और डाल के थोड़ा भूनेंगे कि इसका कलर अच्छे से आ जाए। और देखिए यह भुन गया है। अब हम इसमें ये डालेंगे इमली का जूस जो दो चम्मच निकाल के रखा था उसको डाल देंगे। ये इमली का जूस डाल के हम इसको थोड़ा देर भूनेंगे। अगर आपके पास नहीं है इमली का जूस तो इमली नहीं है तो आप नींबू भी डाल सकते हैं। तो इसको भी अच्छे से भूनेंगे थोड़ा देर तेल छोड़ने तक, तीन चार मिनट। अब हम इसमें ये डाल देंगे लाल पिसी मिर्च डाल देंगे, थोड़ी सी ही डाली है मैंने, आप अपने हिसाब से डालिए, आपके यहाँ कितना तीखा खाते हैं। मेरे यहाँ तो कम तीखा खाते हैं इसलिए मैंने कम ही डाली है। तो देखिए और कश्मीरी मिर्च डालने से इसमें कितना अच्छा कलर आ गया है। तो देख आ, अब मैंने इसमें ये टमाटर डाल दिए, एक कटोरी टमाटर चॉप करके रखे थे चॉपर में। और आपको चॉपर में चॉप नहीं करना है तो आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं या बारीक काट सकते हैं, काट के डाल दें। और टमाटर डाल के भी हम अच्छा भूनना है कि यह तेल छोड़ने लगे। और इसके लिए थोड़ा नमक डाल देंगे कि जल्दी भुन जाए, नमक डालने से जल्दी भुन जाता है। और नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिए, आप जैसा खाते हो। और इसमें मटकी में मोठ में भी हमने नमक डाला था उबलने में, तो थोड़ा इसमें कम ही नमक डालेंगे। और अब इसमें हमने ये मिसल मसाला डाल दिया है, ये मैं मार्केट से लाई थी तो इसको भी डाल दिया। इसको डाल के भी अच्छे से भून दिया है। और ये थोड़ी सी हल्दी डाल दी, एक छोटी सी चम्मच से एक चम्मच हल्दी डाल दी मैंने, और उसको भी थोड़ा देर भूनेंगे। और देखिए कितना अच्छा भुन गया है और तेल भी छोड़ दिया है, कलर भी कितना अच्छा आया है। महाराष्ट्र में तो इसमें बहुत ज़्यादा तेल डालते हैं, होटल और रेस्टोरेंट में बहुत ज़्यादा डालते हैं कि हाथों में उंगलियों में लगता है। उतना हमें तो पसंद नहीं आया है इतना ज़्यादा तेल। अपने घर में बनाते हैं तो अपना नॉर्मल अपने हिसाब से तेल डाल सकते हैं, कितना कम ज़्यादा करना है और ये मोठ जो रखी थी उबाल के, उसका पानी इसमें अब हमने डाल दिया है। और मोठ की दाल में अगर पानी कम है तो थोड़ा हम अलग से भी पानी नॉर्मल डाल सकते हैं। और पानी डाल के इसको हम थोड़ा देर उबालेंगे, पाँच मिनट करीब, अच्छी उबाल आ जाए। और देखिए ये कितना अच्छा कलर आया है इसमें और देखने में भी अच्छी दिख रही है, कलर भी बहुत अच्छा आया है। और मिसल का तो कलर ही रहता है, बहुत एकदम रेड कलर ही रहता है। और देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दिया है बैलेंस करने के लिए। ये मिर्च और इमली जो डाली है तो तीखापन और खट्टापन बैलेंस करने के लिए मैंने थोड़ा सा गुड़ डाल दिया है। आपको अगर डालना है तो डाल दीजिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और अब ये मैंने मोठ मटकी भी डाल दी इसमें और इसको डाल के भी अब हम उबालेंगे, अच्छे से उबाल ले लेंगे। और आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। या देखिए अब मेरी कितनी अच्छी उबल गई है और कितना अच्छा कलर आया है और देखने में भी बहुत अच्छी है या टेस्टी भी बहुत बनी है। देखिए अब यह बन गई है, मैंने गैस बंद कर दी इंडक्शन और अब इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे। और अब यह मेरी रेडी हो गई है। अब मैं इधर पाव सेक लेती हूँ। पाव को पहले मैंने बीच से काट लिया है। मेरे यहाँ यही गोल वाले पाव मिलते हैं तो मैंने यही ले लिए हैं। और बीच से काट के अब हम इसको बटर से सेक लेंगे। और महाराष्ट्र में तो वहाँ ये पाव बिना सेके ही देते हैं, सेकते नहीं हैं। तो वो हम लोग को नहीं अच्छे लगते हैं तो हम लोग तो सेक के खाते हैं। हमारे घर में किसी को भी बिना सेके पसंद नहीं है तो सेक लेते हैं। आपको जैसे पसंद हो आप वैसे खा सकते हैं। और इसको बटर से सेका है मैंने। आपको बटर घी जो है आपके पास उससे सेक सकते हैं। और देखिए यह है काट के ही मैंने सेके हैं। और मेरी रेसिपी आपको अगर पसंद आए तो मेरी चैनल को को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए और कमेंट भी करिए। और देखिए मेरे सिक गए हैं और मैंने काट के ही इसको सेका है। आप नहीं सेकना है तो स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। और देखिए मेरे अब बन गए। देखिए अब मैं इसको सर्व करती हूँ मिसल पाव को। तो मैंने एक प्लेट में मिसल ले लिया है एक थाली में और उसमें प्याज काट के रख दी और पाव भी ले लिए सेक के। और ये मिसल का नमकीन है जो मेरे पास था तो मैंने डाल दिया इसको। अगर आपके पास ये नहीं है, जो भी नमकीन है आप वो डाल सकते हैं। नमकीन डालने से थोड़ा और अच्छा लगता है खाने में।
अब हम इसमें ये कटी हुई प्याज डाल देंगे, थोड़ी सी प्याज से भी गार्निशिंग कर देंगे और थोड़ी हरी धनिया डाल देंगे इसमें काट के। नींबू भी ले लेंगे और नींबू भी डाल लेंगे अगर आपको पसंद है तो। मैंने तो ले लिया, प्याज में डाल देंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching. Bye bye.